गुड बॉर्णिंग प्लास अब आपका लेक्टर है ऑपरेशन रिसर्च में कल में ज्यादा से ज्यादा टॉपिक कवर करवा दिया है ठीक है दो दिन हो गया है अब हमें अब आपने इंट्रोब लिख लिएगी आई होप सो अपने कॉपीस पे बेसिक्स भी लिख लिख लि की साथ अपनी कॉपे में नोट डाउन करते रहना मैंने किसी दिन भी मैसेज कर देना किसी भी बच्चे को कि मुझे अपनी कॉपीस के नोट संड करो आपने बनाये हैं दिखाओ मुझे अब देखो फर्स्ट ओवर क्या था ओपरेशन रिश्च इस डिसिप्लें ऑफ एक्स बच्ति जाल डेशीन में देखाओ म RonaldAlckour यह कुपी बच्चर तौस्पर संड रिएशन अ को ओपर मीव अपनी करने किसी भी चीज के ऊपर कह था कमें मैथा इक TOPिक अचे उपर करना राषा करना ताल्यव डिंभी एपनानी ड्रिश्च स्व एक टोपिक को रुश्क मेंसें कितने तरके मोडल सरह देखों कि फर्स्ट रिन्यर्य प्रोग्रामिंगिंग फर्स्ट क्रोग्रामिंग डिस्क्रीट प्रोग्रामिंग एंड हमारा था continuous time macro change ठीक है यह continuous time chain है मतलब एक ही time पे चलती रहती है इसको कोई ending period नहीं है क्यूणिंग और साइमन टेलिश है next one है हमारा इसमें आपको ना clear नहीं है पिक्स्टी के वीडियो में वैसे मैंने PDF सेंड कर दी है उसमें से देखके notes मना ले ना PDF जो मैंने ये video बेजिए इसमें से सुन ले ना इसका क्या मिनिंग है और जो मैंने PDF बेजिए उसको देखके notes बना ले ना अपनी copy में first one model है हमारा linear programming कहते linear programming model कहुंस होता है जो linear based होता है ठीक है जिसमें क्या होता है typically mathematical program consist कर देजाते है single objective function पे ठीक है एक single objective function में और profit to be maximized इसमें profit क्या होता है maximized होता है और cost to be minimized और cost क्या होता है minimized होता है profit क्या होता है maximized होता है इंडा सम्रिकर गल considered decision variables होता है second है in case linear programming is a objective function and constrict the all linear function is decision variable इसमें decisions लेना variables का easy माना जाता है figure आपको अभी आगे show कर दूंगी आपको पता लग जागा कैसी होता है वैसे आपने linear programming पड़ा हुआ क्या at a first class these restrictions would be a seem to limit the scope LP model is the best hard case ठीक है सबसे अच्छा model है linear programming model is the best model in the operation research because it is a simplicity एक तो simple होता है ठीक है जितना data हमने cover करा उसका बाग्राफ शोग कर दो जाहाँ से linear programming एक वरियाबस कितनी है वाइब कितनी है ठीक है variables तो पताने कौन-कौन से होते हैं next है काते है contulence is a real world applications have a successful model and solved using linear programming techniques कैते है इसकी solve करना easy linear programming method से और successful model है ठीक है program next देखो यह देखो figure आपको show कर रही हूं इसमें क्या x and y is equal to x plus 4 y is equal to 16 ठीक है पहले तो हमने right side में हमाने variables ले लिए नीचे constants ले लिए ठीक है कितनी कितनी ratios पर कितने गना अगर मालो मैंने क्या है आपने plot करना ठीक है मैंने x दे दिया 0 y दे दिया minus 1 तो minus 1 वला हमने minus 1 के integers हमने जो इस graph में show करना है left वली side पे and positive integers हमारी right side में आएंगी जहां पे लिए 2 star x minus y इस side में आएंगी ठीक है और variables हमेशा हमारे कहां से आएंगे नीचे आएंगे and constants कहां से आएंगे right side में आएंगे अगर किसी को नहीं समझाए गए तो पूछ ले ना यह तो simple as a graph figure show करी हुई है ठीक है अगर आपको linear programming method आता है models आपने हैं तो आपने क्या करना पहले models के यह लिखके थोड़ा से explain करके linear programming का दन यह graph show कर देना कोई भी variables ले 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 ना जुरूरी नहीं कि यह यह आप x plus 4 y is equal to 16 लिया है तो यह लिखने है कोई भी variables अपनी मर्जी के कुछ भी लिख ले ना ठीक है figure में बट बनानी figure इसे ही है ठीक है जैसे linear programming के बनी है next आओ next model कौन सा है network flow programming ठीक है यहां पे clear नहीं है pdf में देख लेना मैं बार बार बोल रही हूं the term network flow model flow programming डिस्क्राइम का typical model is a special case of a more general linear programming कहते हैं अच्छा programming है यह भी model है जो हमारा second one model है यह भी बहुत सहीं model है network flow programming model जो है सबसे best model है कि कि इसमें O1 में कहते है class network flow programming include a such a problem in transformation of a problem इसमें क्या easily problem क्यों क्या कर सकते हैं transfer कर सकते हैं solve कर सकते हैं assignment भी बना सकते हैं and main इसका function is shortest part of a problem है ठीक है easily मतलब solve हो जाता है and maximum इसमें flow होता है और minimum इसमें क्या होईगा cost होईगी ठीक है maximum उसमें क्या था maximum profit था minimum cost होईगी इसमें cost मी minimum होईगी profit मी minimum होगा next third point क्या कहते है it is a important class because of many aspects the actual situation is ready to recognize the networks ठीक है इसमें recognize करते हैं हम networks को as a general linear program जैसे जर्नल में करते थे वैसे इसमें करते हैं linear programming next fourth one is when a situation can be entirely model as a network where efficiency is legothermics exist the solutions and optimization of a problem optimization problem कोंसे होते है जल्दी जल्दी इसको हम solve कर लें वो problem को ठीक है इसमें efficiency तो बहुत लगती है क्याते हार्ड वक तो बहुत है इस programming में ठीक है but utilization of time and space resource भी है इसमें utilized होता हमारा time और space पी clear next इसकी figure देखो इसमें क्या था उन्होंने बताया हुआ है कि external flow और internal flow दोनों flows ले लेने हैं यह just simple आपने कुछ मीनिंगा नहीं यहां पर मतलब शो कर दो ना 1 2 3 4 5 6 तक 8 तक नफिगर्स ले लो ठीक है कोई भी programming को किसी के साथ भी किनेक्ट कर दो ना मिले वन प्रोग्राम कनेक्टिंग को दा फोर्स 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 प्रोग्रम क्नेक्टिंग दा थाएं थार्ड में विन्था आपस में connections बना देने हैं एं त्क हम और ल सिंपल विओ ओफ नेषवकिइं प्रोब्लम है इसमें कोई ऐसा समझना इबात नहीं प्रैक्टिकल है बड़ा किना जैसे हुनने फिकर बनाई है वैसे बना लेना मांड समय कर सकते हो इसका ग्रज्द कोंड गया कि आप बोलो कि मैंने मांड में लर्न करलो थे कोई भी वईन वाली वाली ऊबहता हैं कुछ पुलोट करना ऊंदो कुले नेंस ढुरौ इंटर्ग्रांभ्रांइजपटर्वन से इसमें क्या था कि इसमें दो खुलम यह esemp अन्हुनियो इस में सब हमारी value आई है ना जितनी भी कहते answer आया exact answer वो हमने show करना है इस मोडल में clear? next देखो next इसमें data देखो figure देखो अब bar graph हम show करते हैं plot करते हैं कहते हैं कि इस data का इतना है 2009 से 2010 का ये plot हो रहा है तो ऐसे ही इसमें क्या 123 numbers डालेने है नीचे भी 123 डालेने हैं अगर वान में कहा प्लोट और थर्ड में ठीक है कितनी value में 2x plus 3y greater than 12 and second में क्या था x plus y minus में था वो red line dead line show कर रहा clear ठीक है इसमें कुछ भी नहीं simple ही आपने मतलब variable numbers लिख लेने है 1 2 3 right side पे भी नीचे भी लिखनेने है 1 2 3 4 जितने भी आपने लिखने है 3 4 तक और उसको plot कर रहा है किसके साथ पहले 1 को करना 2 के साथ कितनी variables में minus x plus y is equal to greater than 1 second last में क्या करना 1 का variable कितना plot कर रहा है उन्होंने third पे कर रहा है 0 ratio 1 पे 0 ratio 1 पे कर रहा है तो 2x plus 3y greater than 12 आ गया इसको solve कर लेना और next अगर 3x है यहाँ पे 3y था तो अभी यहाँ पे y को हमेने x ले लिए 3x और 2x को 2y ले लिए it is greater than 12 ठीक है number a की लिखने है मालो जैसे 4x plus 8y is equal to 24 लिख दिया आपने तो नीचे यहाँ पे की लिख दोगे 4x था ना तो 4y आजेगा वहाँ पे 8y की जगए 8x आजेगा is equal to greater than 28 आजेगा clear समझा रही है next model देखो next हमारा आगे non-linear programming अब non-linear programming काउन से होती है non-linear होगा जिसका कोई भी accurate नहीं होगा not-linear होगा जिसका कोई coincidence नहीं होगा कोई optimization नहीं होगी इसमें क्या था कि कोई हम value अपनी तरफ से assume भी कर ले ना उसका भी wide variety of functions form होता है different class में different data भी हम collect कर सकते हैं because it is a low-nearer programming how the problem solve but generally non-linear programming model is more difficult to solve the similarity क्योंकि जिस चीस का देखो data ही नहीं अच्छे से हमें पता होगा उस program को solve करने के लिए हमें time तो लगे गई ना difficult तो आए गई ना अगर accurate data हो जैसे linear programming गए था तो फटा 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 easily solve हो जाता है time भी consume होता और cost भी कम लगती है clear next आगे चलो देखो इसकी figure देखो अब देखो no linear programming कोई किसी के value में कोई put up हो रहा है अगर minus 5 x is equal to 5 है एक positive variable एक negative ले लिया ऐसे same इसका है ठीक है यहां पे x show कर दो y variables show कर दिया किसी का program आपस में linkage नहीं है diagram पे आपने ज़्यादा focus नहीं करना diagram with examples की form में मैंने आपको पताया आपने information लिखनी है meaning उसका main अच्छे से आपको पता हो कि क्या होता अगर आपने diagram बनाना linear का non-linear का बना ले ना बस satisfied है इतने में ठीक है but program आपने सारे models आपने सारे ही देखनी है कौन-कौन से OR में models है next आतना हमारा socialistic इसमें क्या था कहते कि socialistic is a programming is a network of a program and generally rejected the efforts and uncertainly assumed the decision and predicted the domestic ठीक है कहते इसमें हम easy जलदी से जलदी हम program को क्या कढ रहिता है neglect कर लेते है ठीक है neglect कैसे कर लेते है अगर program हमें समजी नहीं आँरा तो हम इसको करा दते है ना छोड़ दो की for example मालो अगर आपको कोई बात ही नहीं समझा रहा आप वो पेपर में करके गते ओ आप कहते होने यह नहीं आते हैं यह चोड़ देते हैं जैसे हैं इसका भी प्रोग्रामिंग ठीक है इसमें क्या अब्स्रेक्शन ऑफ रियल और लोज ज़नल कॉंप्लेक्शन डिसीजन प्रोग्राम्ट टू मॉडल एंड उसिंग पावण ठीक है इसमें हमें डिसीजन भी बड़ते हैं नेक्स्ट हमारा आते हैं सोचलिस्टिक दुबारा आगया था चलो नेक्स्ट हमारा आते हैं डानामिक प्रोग्रामिंग डानामिक प्रोग्रामिंग में गया था दैनामिंग प्रोग्रामिंग कहते है कि वो प्रोग्रामिंग है इसमें क्या कि मोस्ट और मोस्ट कवरेश होती है प्रोग्रामिंग में ठीक है मेर उसका focus यही होना चाहिए कि easily हमने इस program को क्या करना solve करना with a mathematical way से clear और इसमें sequencing maximization होती है means maximum cost लगती है इस program में clear next यह repeat हो गया आगे चलो आगे आगे discrete time इसमें क्या था discrete time में just wait yes discrete में क्या करते सोचलोस्टिकल पर सैस कैंडे डिस्क्राइब दा मैट्रिक्स and which are probabilities to moving to each other and other state in a one time internal कैते है इच अदर में इच स्टेट में मुव होता है यह program chain है जो चलती रहती है one time internal में मैं आप मैंने आपको पहले वोले discrete time markov chain कॉन सी है जो continuously चलती रहती है जिसका कोई ending period नहीं है ठीक है कैते assuming this matrix is unchanging with the time unchanging time है but process is discrete time markov chain ठीक है competition is the techniques available to compute a variety of system and measure to utilize and analyze the value ठीक है write the full form of dtmc ठीक है तो आपको पता हो next continuous time markov chain continuous time markov chain भी सेम है इसमें क्या था continuous इसलिए time is a continuous parameter time continuously parameter अगर चल रहा है time तो चली जा रहा है time किसी के कहने से रुकेगा नहीं ठीक है clear next time tuning क्या क्याते इस program में क्या होता था यह भी important time program किसमे model यह model भी important है हमारा बट इस model में क्या है कि हम यह कुछ situations ऐसे की आजातनी है जो हमें मतलब handle करना guaranteed नहीं होता ठीक है अकर्दा some time के बरी हम सोचते हैं कि यह problem को हम कैसे solve करे problemistic arrive कैसे होगा और service pattern कौन सा हम adopt करें ठीक है but trade offers between the cost increase service इसमें क्या होता है increase होती है क्या cost and capacity भी इसकी क्या होती है जादा and cost waiting customer prevent easily solution को क्या कर लेता design problem को solve out कर लेता है but if अगर cost is expanding service facility where is a no object का तो तो कोई object नहांगा cost expanding services facility हम रहे रहा है तो then radically enough service should could be a provided to handle or arriving customers without deal कैते है without deal हम यह model को क्या कर सकते है adopt कर सकते है with the operational research में clear and reality through the reduction in a service capacity result is a concrete increase and cost is also associated with the waiting the basic object is most going the model is achieve the balance between these cost करते हमें हर चीज हर cost में क्या बना के रखना चाहिए balance बना के लखना चाहिए यह वहला model क्या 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 हो balance हो reduction services capacity क्या हो low और increase क्या हो cost association हो ठीक है next आजो Simon Talens इसमें क्या था स्रिमनेशन में कि कहते है कि इस प्रोग्रामिंग को भी adopt model को भी adopt करना easy है बट random variables हमें चूज करने में difficulty आपती है ठीक है when a situation is affected by the random variables it is often difficult to obtain the clause from equations it can be used the evaluation ठीक हमें कैसे evaluate करना है उस प्रोग्रामिंग करना है उस प्रोग्रामिंग करना है जर्नली टेक्निक्स क्या यूस होती है statical measures में but complex system भी है इसका ठीक है it is a variable to use the complex system but it is a system to the model the random variables were known as the these values is random and known the probability of a distribution यह probability of distributions पे भी क्या होता है use of the random way ठीक है the statics are use the evaluation and design इसे evaluation करना डेक्स्ट क्या करना design बना करना ठीक है clear अगर किसी को doubt हुआ में इसे पूछ ले ना और यह सब भी किस सब भी models अपनी copy में लिख लो ठीक है सारे स्टुनेंट इंपॉर्टेंट है कोशन फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट टॉपिक आपका complete हो गया कल हम next करेंगा और मैंने किसी टाइम भी किसी बच्चे को कॉल करके बोलेंगा मुझे अपने notes सेंट करो मैंने देखने है कहां लिखिया और side by side learn करने स्टार्ट कर दो points okay class thank you